वेल्कम टू माई चैनल आज मैं आपको सिखाने जा रही हूँ रफल बेबी फ्रॉक जिसमें हमें वन मीटर कपड़ा चाहिए जिसको मैंने फोर फोल्ड किया हुआ है परका पार्ट कट करके इसकी लेंद्ध है थर्टीन इंच और वेड़ है एट इंच पहले हम नेक की मेजरमेंट कर लेंगे जो नेक की बेरते हैं वो हम लेंगे ट्व एंड हाफ इंच और जो लेंद थे नेक की वो हम लेंगे थ्री इंच इस तरह इसको स्कॉाइट शेप में कर लेंगे फिर हम शोल्डर लेंगे फाइव एंड हाफ इंच इस तरह मार्क कर लेंगे इसको आर्मोल की लेंद्ध लेंगे फाइफ इंच इस चैस लेंगे हम 6.5 इंच इस पर मार्क कर लेंगे पर हम साइड फिटिंग का लेंच पर मार्क कर लेंगे लेंगे इसको पर आर्मोर्ट से जॉइन कर देंगे इस तरह से आपने आर्मोर्ट पे गुलाई दे देंगे और इस तरह नेक पे गुलाई दे देंगे यह कंप्लीट हो गया अब हम इसकी कटिंग करेंगे यह 3,2,4 है बेबी फ्रॉग है इसको हमने इस तरह से कट कर लिया अब हम आर्म होल और नेक की कटिंग करेंगे उपर वाला पार्ट हम अलग कर लेंगे क्योंकि फ्रंट को जो नेक के वो थोड़ा गहरा होता है और बैक का जो है वो कम होता है इस तरह हम फ्रंट वाले नेक को कट कर लेंगे जहां हमने मार्क किया है पैक वाला पार्ट रखेंगे इसको कट करेंगे इस तरह से बराबर बिठा लें अब तकरीबन वन इंच लेकर हम इसको बैक का नेक कट करेंगे अब इन दोनों को बराबर रखके साइट का कट कर लेंगे यह तकरीबन देखें हमारी कटिंग कंप्लीट हो गई है फ्रॉक के उपर के पार्ट की और जो हमारा फ्रंट का पार्ट है हम उसको बीच में से हाफ कर लेंगे क्योंकि यह फ्रंट ओपन फ्रॉक है अब हम एक एक्स्ट्र कपड़ा लेंगे उसमें से त्री त्री इंच का मार्क करके अपने रफल के लिए कपड़ा लेंगे यह थ्री इंच का हमने मार्क किया इस तरह के हम तीन निशान लगाएंगे थ्री इंच और फिर थ्री इंच इस तरीके से हमने यह थ्री इंच के त्री निकाल लिए दो आर्म होल पर यूज होंगे एक नेक पर यह इस तरह से मैंने रफल को आर्म होल पर जॉइन कर लिया है यह देखें इस तरीके से मैंने स्टिच किया इनको इसके बाद जो है हम जो नीचे वाला गहरा है इसको जॉइंट करेंगे जो हमारा गहरा है घेर हैगा फ्रॉग का नीचे का उसकी जो लैंद है वह है थर्टीन इंच और जो इसकी विर्थ है वह है ट्वेंटी एट इंच इसको हम जोइंट करेंगे उपर के पार्ट से इस तरह से रखकर जो हमारा घेर का खुला हुआ हिससा है उसको आगे की तरफ रखके जोइंट कर लेंगे इस तरीके से देखें मैंने जोइंट कर लिया है यह आगे से फ्रंट है तो यह इस तरह से में खुला रखा है अब इन दो उनको पट्टी लगाएंगे आगे से और नेक एंड में होगा इस तरीके से 3 एंच की दो कपड़े इनको ऐसे फ्रंट पे रखके जॉइंट करना है इस तरीके से चुछ दोनोों साइड पे जॉइंट कर लिए यह कि द दोनों हिसें ठाइब और नक पे भी रखके लगा दी मैंने यह देखें इसकी फाइनल लुक कुछ इस तरीके से यह ऐसे फ्रंट है बीच में से ओपन है नीजे राट करेंगे पाइपिंग यूज किये मोटिव लगाए और यूं बटन लगा लेंगे हम यहां पर